नमस्कार भैया और बहनी, देखिए आज हम समझते हैं क्या होता है crystallization. अब बहुत से लोग यहाँ कंफ्यूज होते हैं ये crystallization प्रोसेस होता क्या है। तो आपको मैं बता दूं, crystallization एक ऐसा प्रोसेस है जिसके माध्यम से हम किसी सॉल्यूशन में से किसी के क्रिस्टल को अलग करते हैं। अब यहाँ पर अगर आप इसके नाम पर ध्यान दोगे ना तो इसके नाम में आ रहा है क्रिस्टल। क्रिस्टल होता क्या है सबसे पहले ये जान लो। जैसे नमक है, ठीक है, तो नमक आप देखेंगे उसका छोटा छोटा कण क्या है, वो उसका क्रिस्टल है, ठीक। तो अगर हम किसी सॉल्यूशन में से किसी क्रिस्टल को अलग करते हैं तो उसी को crystallization कहा जाता है। अब देखिए इसका definition, crystallization a process which help to separate. ये एक ऐसा प्रोसेस है जो कि हमें हेल्प करता कराता है सेपरेट कराने में क्या, अ प्योर सॉलिड, सॉलिड यानी कि एक pure solid from a solution, solution से इन इट्स क्रिस्टल फॉर्म, उसके क्रिस्टल फॉर्म में। अभी नहीं समझ में आया होगा आपको, अब समझते हैं। तो देखिए हमने क्या किया है, एक तो कंटेनर लिया है, ये एग्जांपल है, एक तो कंटेनर लिया है। अब इस कंटेनर में हम क्या करेंगे, समुद्र का पानी लाग डाल देंगे। हालांकि हमेशा समुद्र का पानी पूछा जाता है, इसलिए हम इसको पूछ ले, इसको ले लेते हैं, ठीक है। तो अब देखिए समुद्र का पानी हमने लाया, इस कंटेनर में डाल दिया। अब उसके बाद क्या करेंगे, एक ठो रॉड ऐसे डंडा टाइप का लगा देंगे, ऊपर ऐसे रख देंगे कंटेनर के, और उसके बाद उस डंडों में हम एक ठो रस्सी बांध देंगे, रस्सी क्या धागा टाइप का बांध देंगे, धागों को ऐसे लटका देंगे पनिया में। अब क्या करेंगे, तो इस पानी को अब हम थोड़ी देर समथाने देंगे। अब मान लीजिए हम गोवा वोवा गए थे और वहाँ से हमने एक बोतल एक गिलास पानी भर के ले आया समुद्र का और उसको उसी को इसमें डाल दिया। अब इसको थोड़ी देर समथाने देंगे, जो समथा जाएगा ना देखेंगे सारा जो रेत बालू रहेगा वो नीचे बैठ जाएगा। अब क्यों नीचे बैठेगा, तो जैसे जानते हो जो रेत बालू होते हैं वो थोड़ा भारी होता है, तो हम इसको थोड़ा समथाने देंगे ताकि जो आप पनिया लाए हो, मान लीजिए उसमें कोनो खिखार उखार थुका उका हो तो वो सारा नीचे बैठ जाए। क्योंकि हमें क्या करना है, इस पानी में से नमक को अलग करना है, यानी कि नमक के क्रिस्टल को अलग करना है। अब सोचो कैसे नमक के क्रिस्टल को अलग करेंगे, तो देखिए जो समुद्र का पानी होता है उसमें नमक होता है, नूनखार नूनखार इसलिए वो लगता है अगर पियोगे कभी। तो अब देखिए अब क्या करेंगे, हमने क्या किया, इस पानी को ऐसे थोड़ी देर रख दिया, सारी गंदगी नीचे बैठ गई और ये धागा इसमें लटका दिया। अब इस पानी को हम थोड़ी देर ठंडा कर देंगे, हल्का सा ठंडा करेंगे। तो जब आप इस पानी को ठंडा करोगे ना तो आप देखोगे यहाँ जो इसके के पानी में जो नमक वाले क्रिस्टल थे वो आकर इस धागे से चिपक जाएंगे। तो देखेंगे ये जो काला काला इसे कोटिंग कर दिया हो ना धागे के ऊपर, वो क्या है, नमक है। तो आप ऐसे डंडिया हटाओगे ना, फिर देखोगे ये धगवो हटेगा तो सारा नमक वाला क्रिस्टल अलग हो जाएगा। तो इस तरीके से हम अलग कर सकते हैं क्रिस्टल को किसी सॉल्यूशन में से, और उसी को हम crystallization कहते हैं। तो समझ गए क्या होता है crystallization, यानी कि किसी सॉल्यूशन में से किसी के क्रिस्टल को अलग करना, उसी को crystallization कहते हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे क्या होता है crystallization. तो यहाँ पर होती वीडियो एंड, वीडियो पसंद आई हो तो करिएगा अपने मौसी के पास सेंड, ताकि उन्होंने कुछ पढ़ ले। मिलेगा नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।